उमेशपाल हत्याकांड में शामिल mafia Atiq Ahmed के भाई Ashraf अहमद को सोमवार को प्रयागराज लाया गया, लेकिन Ashraf के साथ चल रहे उनके वकील विजय मिश्रा के जूनियर तीन अधिवक्ता, जो कि वैगनार यूपी सात जीरो एफ यू पाँच चार दो आठ गाड़ी में सवार थे, यूपी पुलिस ने उन वकीलों का चालान काट दिया और वजह बताई कि काफिले में चल रहे Ashraf के वकील की गाड़ी पर काला शीशा चढ़ा था। रायबरेली के बछरावा थाना क्षेत्र के कुंदनगंज में गाड़ी को रोककर उनकी तलाशी ली गई। इसके साथ ही गाड़ी के अंदर रखे सभी कागजात और सामान भी देखे गए। गाड़ी के अंदर बैठे सभी अधिवक्ताओं से पूछताछ की गई। इसके बाद शीशे पर चढ़ी काली फिल्म उतार ली गई और ई चालान कर गाड़ी को छोड़ दिया गया। अब इस मामले में वकीलों का ये कहना है कि पुलिस द्वारा बरेली से रायबरेली तक तीन जगह उन्हें रोका गया। आखिरी में रायबरेली की सीमा में पहुंचने पर उनकी गाड़ी को फिर रोका गया। पूरी तरह से उनकी गाड़ी की तलाशी लेने के बाद उनका ई चालान कर दिया गया। साथ ही वाहन में तोड़फोड़ और अभद्रता का आरोप भी लगाया। अधिवक्ता आशीष श्रीवास्तव ने बताया कि माननीय उच्च न्यायालय के काम को लेकर वो बरेली से प्रयागराज जा रहे थे। वो काफिले के साथ चल रहे थे। रायबरेली में उनकी गाड़ी को पुलिस ने किनारे करने के लिए गाड़ी से सटाकर रुकवाने की कोशिश की।
मेरा नाम एडवोकेट आशीष श्रीवास्तव है और हम लोग की समस्या कुछ नहीं था। हम लोग अभी माननीय उच्च न्यायालय के आदेश से, जैसा कि हमने आपको पहले ही बता दिया था कि हमारे सीनियर जो Atiq Ahmad Ashraf के अधिवक्ता हैं, एक हाई कोर्ट के आदेश के प्रति हमको बरेली केंद्रीय कारागार में उसको देना था और वहाँ से रिसीव करके हम लोग को आना था। तो हम लोग पूरी जो काफिले गाड़ी के साथ में निकल रहे थे, तो पूरा मतलब पुलिस पुलिस प्रशासन का Ashraf का हम लोग पुलिस साथ मीडिया उनको सब साथ में थे। अभी तक कोई दिक्कत नहीं हुई, लेकिन अभी तक सारी जगह बछरावा है, कुंदनगंज की जगह बीच में कुछ जगह पड़ती है, वहीं पे हम लोग खड़े जहाँ आप लोग मिले हैं। पुलिस वाले लोग एकदम आगे गाड़ी लगा के रोके हैं और तुरंत सटा के रोके हैं और उन्होंने अभद्रता की है और बिना कहे चाबी निकाली, जैसे हम लोग कोई अपराधी हैं। रिमो, रिमोट निकाली और हमारी गाड़ी की इलीगल तरीके से चेकिंग की है ये, और उन्होंने सब बदतमीजी की है ये। हमने बार बार पूछे सर आप एक, एक अधिवक्ता से ऐसा नहीं कर सकते, तो उन्होंने कहा कि नहीं सर हमें आप किए क्यों, कह रहे हैं ब्लैक फिल्म दिखाई कि कहाँ ब्लैक फिल्म है ना।
रायबरेली अपर पुलिस अधीक्षक ने बताया कि माफिया डॉन Atiq Ahmad के भाई Ashraf के काफिले में वकीलों की गाड़ी की चेकिंग की गई। उन्होंने Ashraf के साथ होने की बात कही और बताया कि वो कागज लेकर बरेली से प्रयागराज जा रहे हैं। गाड़ी में काली फिल्म शीशे पर चढ़ी थी, इसलिए उनको उतारा गया। इसके साथ ही उनका ई चालान करके उन्हें छोड़ दिया गया।